हमस्ते या पर इस वीडियो में आईकू 12 का जो लेटेस्ट मॉडेल इसका जो अन्बॉक्सिंग है आपके साथ शेयर करने वाले है रिसेनली हमने 12GB, 256GB जो स्टोरेज है आईकू 12 का जो है खरीदा है क्योंकि 512GB जो स्टोरेज है आउट अप स्टॉक ही इसके बीचे रिजन किया है इसके रिलेटेड हमने वीडियो अप्लोट किया है वो उस वीडियो को चेक आउट करके देख सकते हो यहापर हमने फोन को वीड़ेडी अंबोक्स कर लिया था बट फिर हम इसके आईकू 12 को हमने ब्लक कलर में परचेस किया है बाकी यहापर बॉक्स में जो है यापर टी प्यू केस देखनों को मिल जाएगा जो की काफली सही है एंड इस साइट में आपको जो फुल्यम बटन आ आइन पावर बटन देखना को मिल जाएगा प्लस यह आपपर स्पिकर आइड ब्लास्टर मािक देखना को मिलेगा प्लस सीम ट्रे आड जो टाइपसी चाडशिंग पोर्ट भी देखना को मिल जाएगा तो यह जो IQ 12 है, 256 GB यह लेस्ट टोरेज है, and latest manufacture हुआ है, जून में जो है manufacture हुआ है, जून 2024 में जो model है, एकदम latest model है, and यहापर white color भी अवेलेबल था, बट rate color अवेलेबल नहीं था, प्लस यहापर 512 GB का जो है, कोई भी color अवेलेबल नहीं है, अगर बात करें पर box content के बारे म जो SIM ejector pin भी देखने को मिल जाएगा, and बाकी IQ 12 का फूल रिबू भी हम आपके साथ शेयर करने बाले है, बाकी BGMI डेबू, Gcam, COD WhatsApp और मोबाल, gaming test, camera test, सभी का अलग से वीडियो हम अप्लेट करने बाले है, तो आप ज़रू से चैलर्ण को सब्सकाइब कर सकते हो, and इसका ल बाकी यहाँ पर इस वीडियो में हम step by step किस तरह सा IQ 12 को पहली दफा जो है, सेट अप करना हो को भी शेयर करने बाले है, तो ज़रू से वीडियो को अन तक देखना, and यहाँ पर 122W का fast charger भी देखनों को मिल जाएगा, plus type C to type C cable भी देखनों को मिलता है, तो आप यहाँ पर इसके साथ जो है, laptop भगड़ों को भी चार्ज कर सकतो, साथ 65W में चार्ज होता है, type C to type C cable देखनों को मिल जाएगा, बाकी 120W का fast charging का support है, एड़ किया गया है, हमने यहाँ पर 30W का slow charger है, उसके साथ ही चार्ज किया है, सही से चार्ज हो जाता है, charging के related कोई भी issue नहीं है, तो आपको charger, cable, जो back cover है, प्लस pre-apply skin guard भी देखनों को मिल जाएगा, तो जो IQ 12 है, उसमें pre-apply skin guard देखनों को मिल था है, जो कि काफी सही है, तो यहाँ पर हमने अलेक से back cover और skin guard को भी apply किया है, उसके related भी हमने वीडियो अप्लोड किया है, उसे भ फोन को सबसे पहले आउन करते है, तो यह जो IQ 12 है, इसे हमने आउन किया है, 6.78 इंची का AMOLED पैनल देखनों को मिल जाएगा, और काफी बडिया वाइबन कालर देखनों को मिल जाएगा, बाकी refresh rate के अगर बात करें, 1 Hz से 144 Hz तक यहाँ पर adaptive refresh rate देखनों को मिल जाएगा, बै प्लस HDR10 का भी support देखनों को मिल जाएगा, तो फोन जो ही यह पर start हो गया है, तो step by step जो installation है, आप फॉलो करना, सबसे बहले यह आपर जो language से select करते हैं, तो हम यह पर language के साथ साथ जो country है, यह आपर select करना होगा, तो हम यह आपर English India select किया है, बाकी यह सभी options भी देखनों को मिल जाएगा, तो यह पर accessibility settings देखनों को मिल जाएगा, जहासे आप font and display size को adjust कर सकते हो, बाकी यह पर magnification का जो feature से add किया गया है, प्लस talkback का जो feature से add किया गया है, and color correction का जो option से यह पर available है, इसका लबा यह पर accessibility के साथ जो है, animation को भी remove करने का option है, available है, फिलल हम यह आपर done में sort click करने के बाद आपको यह पर पर a lumière आपके साथ करने के न committed करना है, इसका लगई आप इसे क्सँन से click करना होगा, आपको यह आपसा जो है यह टाइशन Si忘ik गर सकते हैं, Terrorism Day को में हए और pop के साथ जो है connect कर सकते हैं, वाइफके साथ connecting करना होगा, उसके बाद या पर जो location का जो permission बगड़ है उसे आप जो है enable कर सकतो देन अगर आप चाहो तो जो skin lock है, fingerprint है और जो face unlock है उसे जो है आप यहाँ से select कर सकतो फिलाल हम face unlock and fingerprint को जो है याप पर apply नहीं करने वाले है next में tap करते है then फिलाल यहाँ पर agree and disagree का option है देखने को मिलेगा तो हमने यहाँ पर disagree में select किया है बाकी कुछ options है इसे हम simply disable करने वाले है आपको same जो option है यहाँ से disable करना होगा इससे जो है आपको और कम notification देखने को मिल जाएगा for sure तो जितने भी option है तो जो ट्राइबलेस क्विक प्यार का option है इसे भी हम disable कर रहे है उसके बाद हम जो है आपको यहाँ नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलेगा for sure तो हमने यहाँ पर phone को जो है यहाँ पर setup कर लिया है देख सकते हो यह सबी जो application है by default जो है देखने को मिल जाएगा कुछ extra application देखने को मिलता है जो कि अगर अपचाओ तो बाद में यहाँ पर uninstall भी कर सकते हो बाकि यहाँ पर कुछ इस तरह से जो है overall UI देखने को मिल जाएगा and settings मनों भी देख सकते हो बाकि यह जो phone है 204 gram का है storage के अगर बात करे 256 GB से जो है यहाँ पर इस तरह से storage free है लगबग 232 GB के आसपास जो है free storage देखने को मिल गया है तो 232 GB के आसपास जो है यहाँ पर free storage देखने को मिल जाएगा प्लस जो application बगड़ा है उसे भी आप जो ही आसे initial कर सकते हो प्लस अगर अब virtual ROM को use करोगे तो storage से आपको थुरा से space देना पड़ेगा उसे भी अगर आप चाहो तो disable कर सकते हो बाकि overall UI तो बढ़िया है camera के अगर बात करें को जिससरे से camera के साथ यूसर इंटरफेस जो है देखना को मिल जाएगा camera के साथ जो है यहाँ पर अलग-अलग mode को add किया गया है बाकि यहाँ पर font camera से आप फूल HD ताकी वीडियो को record कर पाऊगे यह चीज हमने नोटिस किया है बाकि यहाँ पर supermoon mode है एस्टो मोड भी able level है अलग-अलग features को add किया गया है camera के related हम डीटल वीडियो अप्लोड करने वाले है उस भी check out करके देख सकतो quick settings panel के अगर बात करें कुछ इस तरह से quick settings panel देखनों को मिल जाएगा अलग-अलग options को यह पर add किया गया है बाकि in hand field के अगर बात करें काफी सही है phone जो है काफी अच्छा जो है build quality and design देखनों को मिल जाएगा in hand field जो है मेरेको काफी सही लगा है कोई issue नहीं है बाकि अलग-अलग valve पर देखनों को मिल जाएगा जो कि आप यह से select कर सकता आपके हिसाब से एंड यह पर यह जो IQ 12 है Android 14 को पर run cut था है based on Fanta choice प्लस आपको 3R का जो है यह पर सब्सक्राइड अप्रेट भी देखनों को भी लेगा एंड कुछ इससरा सो जो है dialer को भी add किया गया है तो यह पर Google dialer देखनों को नहीं मिलता है तो आप जो है call को definitely record कर पाओगे बाकि यह पर app opening animation, app closing animation जो है काफी fast है बहुत ही fast जो application जो है यह पर open हो जाएगा बहुत ही fast application जो है यह पर close हो जाएगा यह पर Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, 5G connectivity का option है आयर ब्लास्टर को add किया गया है इससे भी options देखनों को मिल जाएगा प्लस यह पर battery के अगर बात करें 5000 image का जो है बैटरी देखनों को मिल जाएगा with 122 hours का जो है fast charging है बाकि battery backup कैसा है सब के बारे में हम जो है अलग से details में वीडियो गरना ने बाला है फिलाल यह जो फोन ने latest update के साथ देखनों को मिल आ है यह पर जून का जो है security patch update देखनों को मिल गया है यह पर face unlock and fingerprint sensor का जो option से अबर काम कर जाएगा इसमें जो है IP64 water and dust resistance को जो है add किया गया है प्लस 144 Hz का जो है refresh rate भी देखनों को मिल जाएगा तो definitely यह जो वीडियो है like कर देना share कर देना मिलते हैं next video को पर thank you very much for watching this video have a nice day bye bye